ओम स्रीगणेशे नमा दोस्तों ओम गणपती समधानी यूट्यूब चेनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात कने वाले 16 सितंबर गुलवार आज के मिथुन रासिफल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और विवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तों वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नई तो इस चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोट्फीशन की मेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नई नहीं महत्पून वीडियो पहुंच सके तो चैनली दोस्तों बात कर लेते कैसा रहीगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है आप अपना लक्षे निर्धारित करने के लिए कोई नई योजना बनाएंगे जिया दोस्तों थोड़ी सी महनत करके आप अपने लक्षे को आसानी से प्राप कर लेंगे आपके आर्थिक इस्तिती में सुधार होगा वेफसाई कारियों के लिया से दिन बहतर रहेगा आप हर कारियों को दहरिया और समंधारी से पूरा कर लेंगे आपके सबी काम बनते नजर आएंगे जिया दोस्तों आज कोई सुब समाचार मिलेगा पारवरिक मामलों को लेकर आपको थोड़ी रहात मिलेगी भाई भेनों के साथ आपके रिष्टे बहतर होंगे जीवन साथ ही आपकी बातों से प्रभावित हो जाएंगे बिजिनेस के मामलों में थोड़ा उतार चड़ाओ होने के बावजूत आपका बिजिनेस अच्छा रहेगा जीवन दोस्तों अब कुछ नए काम काज आपके सामने आएंगे जिनके लिए आपकी मुलाकात कुछ जरूरी लोगों से भी हो सकती है कोई सुब समचार मिलने से आपका मन प्रसंद रहेगा जीवन दोस्तों घरेलू समश्याओं को सांति पूरो ढंसे सुल जाने में आप सफल रहेंगे सरकारी नौकरी से जुड़े लोगों को अच्छी खबर मिलेगी उच्च अधिकारियों से सहीयोग मिलेगा घर परिवार में इस्तिती अनुकूल बनी रहेगी जीवन दोस्तों परिवार मालों के साथ हसी खुशी के पल आप बिताएंगे आपका आर्थिक पक्ष्ट पहले से मजबूत होगा अब छात्रों को अपने गुरुों से कुछ नया सीखने का मोका मिलेगा कॉमर्स और साइंस के विद्यारतियों को सिख्षकों का पूरा-पूरा सहीयोगिस समय प्राप्त होगा और उन्हें केरियर में आगे बढ़ने के बहतर मोके भी मिलेंगे जीवन दोस्तों साथी साथ विद्यारती अपनी प्रितियों किताओं में सफलता हसिल करेंगे अपने माता-पिता के सुवास्त का द्यान रखें अब आपके सुवास्त सम्मंदी समस्या इस समय समाप्त हो जाएंगी संतान सुख आपको मिलेगा घर में सुख सान्ती बनी रहेगी जिया दोस्तो आपके लिए आज क्या नेगिटिव रहेगा इस समय किसी भी अनजान व्यक्ति से कोई संपर्क ना रखे इस से आपके मान सम्मान को ठेस पहुँच सकती है कभी-कभी छोटी सी नकारत मबात पर क्रोधित हो जाना आपके बनते कारियों को बिगाड़ेगा अपने विवार को सहीमत रखना भी आपको आवशक है आपकी लव लाइप कैसी रहेगी? पती और पतनी के बीच रोमांटिक संबंद इस्तापित होंगे इससे आपसे संबंद बहतर होंगे जीवन साथी से आपका पूरा-पूरा सहीयोग मिलेगा सपोर्ट मिलेगा जीवन साथी को कोई लाब भी प्राप्त हो सकता है जीवन साथी के स्वास्त का दिहान रखे ऐसे रिष्टे जो अलग से हैं और कोई बात नहीं हो पाईए तो ऐसे रिष्टों को छोड़कर आगे बढ़ना ही सहीये आपका स्वास्त कैसे रहेगा स्वास्त से संबंदित समस्चा है आज समाथ हो जाएंगी स्वास्त उत्तम रहेगा कोई सरदर्द या हातों में दर्द की समस्चा परिसान कर सकती है वर्तमान पर स्वास्तियों में लापरवाई बर्दना ठीक नहीं होगा इसलिए स्वास्त रहने के लिए नियमित योग करें प्रणायम करें व्यायम करें और अधिक स्वास्त रहें दोस्तों आज आप यह उपाई अवस्य करें, भगवान विश्णू को नारियल अर्पित करें, और नारियल का प्रसाद बाटे, और 108 बार इस मंत्र का चाप करें, ओम स्री भगवते वासु दिवाय नमा, ओम स्री भगवते वासु दिवाय नमा, ऐसा करने से आपकी सभी मनो क काम नए खूल होंगी, दोस्तों आपको बहवान विश्णू का शिर्वात प्राप्त हो, कमेंट में जे विश्णू अवस्य लिखें, धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगल में हो,